नमस्कार, आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। आप सबको पता होगा कि arvind kejriwal को ईडी का दूसरा समन जारी किया गया था, लेकिन वो विपश्यना का बहाना देकर के एक बार फिर से ये बचते नजर आ रहे हैं। शराब घोटाले में arvind kejriwal को ये समन जारी किया गया है। तीसरा समन जारी होने पर अगर वो नहीं गए तो गिरफ्तारी भी हो जाती है, ऐसा नियमावली है। अब मैं आपको बता दूं बड़ी खबर इस वक्त की, saurabh bhardwaj जो कि aam aadmi party के विधायक हैं, उन्होंने बड़ा बयान दे दिया है और उन्होंने कह दिया है कि राजनीतिक दबाव के कारण ईडी समन भेज रही है। ये दुर्भाग्यपूर्ण है, हास्यास्पद है। ईडी को पता है कि arvind kejriwal विपश्यना के लिए गए हुए हैं और ईडी समन क्यों भेज रही है। ईडी के समन को किसी ने रिसीव नहीं किया, ये कहा है saurabh bhardwaj ने। तो देखिए, यहां पर एक राजनीतिक तरीके से नियमावली को पढ़कर समझकर saurabh bhardwaj ने ये बातें नहीं कही है, क्योंकि अगर आप देखेंगे ये बातें तय थी कि समन arvind kejriwal को दूसरी बार भेजा जाएगा और इसी बीच विपश्यना के लिए जाना, जबकि raghav chadha अलग बातें कह रहे हैं, saurabh bhardwaj कह रहे हैं कि विपश्यना इनकी पहले की तैयारी थी, ईडी को पता है कि arvind kejriwal विपश्यना के लिए जाएंगे, लेकिन उसके बावजूद ईडी ने उन्हें समन भेजा। अब देखिए, ये बातें ईडी के अधिकारियों ने नहीं कहा है कि क्या विपश्यना को लेकर arvind kejriwal की कोई चिट्ठी आई या नहीं आई। अब मैं आपको बता दूं, saurabh bhardwaj ने कहा कि ईडी कोई भी काम कानून और वैध तरीके से नहीं कर रही है, ईडी ने राजनीतिक दबाव के कारण समन भेजा है। और इसके साथ उन्होंने आगे कहा, arvind kejriwal को ईडी ने समन भेजा है। समन को लेकर दिल्ली सरकार में मंत्री saurabh bhardwaj कहते हैं कि केंद्रीय एजेंसी ईडी जानती है कि arvind kejriwal 10 दिन के लिए विपश्यना पर हैं। विपश्यना के लिए जाने वाला व्यक्ति दुनिया से दूर हो जाता है और वहां पर कोई फोन, अखबार और टेलीविजन नहीं होता है,
देखिए, कितनी अजीब सी बात है कि केंद्र सरकार की एजेंसी ईडी को ये मालूम है कि arvind kejriwal जी 10 दिन के विपासना में गए हुए हैं। अब विपासना के अंदर अगर कोई ध्यान करता हो तो उसको मालूम होगा कि उसके अंदर आप पूरी दुनिया की से जो है कटे हुए होते हैं। आपके पास कोई ना फोन होता है, ना टीवी होता है, ना अखबार होता है, ना कोई कम्युनिकेशन होता है। ऐसे में आप पीछे से कह रहे हैं कि हमने सम्मन दे दिया। अरे भाई, आपने सम्मन दे दिया, लिया किसने आपका सम्मन? तो सिर्फ और सिर्फ एक राजनीतिक परसेप्शन बनाने के लिए आपने सम्मन दिया। इसका मतलब यह है कि आपको कानून से, लीगैलिटी से कोई लेना देना नहीं है। आप सिर्फ एक राजनीति के चलते केंद्र सरकार के दबाव में इस सम्मन को कर रहे हैं, जो कि काफी दुर्भाग्यपूर्ण है और हास्यास्पद है।
वहां पर कोई बातचीत नहीं करता है। उन्होंने कहा ईडी ने समन तो भेजा है, लेकिन उसे किसने रिसीव किया। तो देखिए, ये saurabh bhardwaj थे जो कह रहे हैं किसने रिसीव किया और यह समन केवल राजनीतिक तैयारी के लिए है। इसका अर्थ है ईडी कोई भी कानून वैध तरीके से नहीं कर रही है। ईडी ने केंद्र सरकार की तरफ से डाले गए राजनीतिक दबाव के कारण यह समन जारी किया है। दुर्भाग्यपूर्ण है और हास्यास्पद है। अब मैं आपको बता दूं, पूर्व कानून मंत्री kiran rijiju जो कि वर्तमान में पृथ्वी विज्ञान मंत्री हैं, अगर बातचीत करें तो kiran rijiju ने एक पोस्ट साझा किया है, वो arvind kejriwal का ही पोस्ट है।
और Arvind Kejriwal राजनीति में आने से पहले जिस तरीके से यहाँ पर Arvind Kejriwal ने लगातार ये बातें कही, जो जो मामले उठाकर राजनीति में वो आए, केजरीवाल उन पोस्ट की वजह से घिर गए हैं। पूर्व के कानून मंत्री और वर्तमान के पृथ्वी विज्ञान मंत्री kiran rijiju ने Arvind Kejriwal के एक पोस्ट को साझा करके लिखा है, 100% agree with Arvind Kejriwal ji, I agree with Arvind Kejriwal ji. आपको बता दें, Arvind Kejriwal का पुराना एक पोस्ट वायरल हो रहा है। Arvind Kejriwal उसमें लिखते हैं, as a patriot Indian my head hangs in shame when our corrupt leaders do not appear before ED and CBI even after multiple summons by the investigation agencies, when they should have resigned from their post immediately as soon as the allegations were made. मतलब कि Arvind Kejriwal इसमें लिख रहे हैं, एक सच्चा देशभक्त होने के नाते मेरा जो सर है वो शर्म से झुक जाता है जब हमारे देश के भ्रष्टाचार corrupt leaders ED CBI investigation officers के द्वारा जो समन भेजा जाता है उस पर हाजिर नहीं होते हैं, उन्हें तो अपने पोस्ट से रिजाइन कर देना चाहिए। इसी बात पर क्या था, अब कैबिनेट मिनिस्टर kiran rijiju ने तंज कसा है और कह दिया I agree with Arvind Kejriwal ji. आपको बता दें, पहला मामला नहीं है ये। Arvind Kejriwal जिन जिन बातों को बोलकर आए थे और इसी के साथ ठीक उसका उल्टा करते नजर आ रहे हैं। आपको बता दें, Arvind Kejriwal की कई ऐसे पोस्टों को, कई ऐसे पोस्ट को वायरल किया गया जिसमें उन्होंने वादा कुछ और दिया था लेकिन काम वही कर रहे हैं जिसका भ्रष्टाचार का आरोप लेकर Arvind Kejriwal घूमते टहलते थे। आपको बता दें, केवल ये पहली बार नहीं है जब उन्होंने कहा कि पुराने वीडियो को वायरल किया गया Arvind Kejriwal के, कि उन्होंने कहा था कि पैट्रियोट इंडियन के नाते मेरा जो शर है वो शर्म से झुक जाता है। इसके साथ मैं आपको बता दूं, Arvind Kejriwal की कई ऐसी बातें वायरल हो चुकी है जहां उन्होंने पुराने में कहा था कि दिल्ली के यहाँ पर पॉल्यूशन की जिम्मेदार कांग्रेस पार्टी है, दिल्ली की पूर्व वर्तमान सरकार है। अब वो खुद कुछ नहीं कर पा रहे थे तो उनकी फोटो को, उनकी वीडियो को लोगों ने वायरल किया। और इसी के साथ मैं आपको बता दूं, जिस तरीके से Arvind Kejriwal ने लिखा कि जब सीबीआई ऑफिसर्स बुलाते हैं तो हमारे करप्ट और भ्रष्टाचारी नेता नहीं जाते हैं, तब मेरा सर देशभक्त के नाते शर्म से झुक जाता है। यही वो Arvind Kejriwal है जो सेकंड समन पर भी नहीं गए। चलिए, पहले समन पर आपने कहा कि मैं बिजी हूं, उस वक्त चुनाव प्रचार प्रसार तेज हो रहा था और अब देखिए विपश्यना के बहाना लेकर चले गए। तो क्या ये वही Arvind Kejriwal है जो सच्चे देशभक्त अपने आप को बताते हैं? और देशभक्त तो छोड़िए, अब, अब Arvind Kejriwal कुछ बोलने के लायक नहीं है, क्योंकि इनकी ऐसी बातें हो चुकी हैं, इतने आरोप हो चुके हैं इनके ऊपर कि अब बच पाना मुश्किल है। saurabh bhardwaj, Atishi Marlena, raghav chadha भले कुछ भी कह ले, लेकिन बड़े-बड़े इनके नेता अंदर है, यानी कि शराब घोटाला तो हुआ था, और अगर नहीं हुआ था तो आपने शराब नीति को वापस क्यों लिया? और 338 करोड़ का मनी ट्रेल, इसके साथ महाठग सुकेश चंद्रशेखर का बयान, इसके साथ दिनेश अरोड़ा के बयान, इसके साथ चार्जशीट में नाम होना, sanjay singh अपने आप को देशभक्त बताते बताते अंदर चले गए और देखिए एक महीने से ज्यादा का समय हो गया, बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। इसमें arvind kejriwal अब चारों तरफ से घिर गए हैं। ये वही arvind kejriwal है जिन्होंने कहा था गाड़ी नहीं लूंगा, बंगला नहीं लूंगा और लविश लाइफ मेरी नहीं होगी, मैं आम मुख्यमंत्री बना रहूंगा। ये वही arvind kejriwal हैं जो शरद पवार के स्विस बैंक अकाउंट को लेके घूमते थे और आज शरद पवार के घर जाते हैं, मिलते हैं और आज उनके साथ गठबंधन में शामिल हैं। ये वही arvind kejriwal हैं जो केवल प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi को हराने के लिए उस गठबंधन का शिकार हो चुके हैं जिस गठबंधन के एक एक नेताओं के बारे में इन्होंने पर्चियां खोली थी, पर्चियां खोली थी जब ये मुख्यमंत्री नहीं थे। ये वही arvind kejriwal है जिन्होंने राहुल गांधी पर एक निशाना नहीं छोड़ा जो उन्होंने साधा ना हो, और ये वही arvind kejriwal है कि अब राहुल गांधी से हाथ मिलाते नजर आते हैं। आपको बता दें ये वही arvind kejriwal है जिन्होंने दिल्ली के प्रदूषण पर कई ऐसी बातें कही, लेकिन आज खुद प्रदूषण को हैंडल नहीं कर पा रहे हैं। और ये वही arvind kejriwal हैं जिन्होंने शराब घोटाले पर इतना घोटाला कर लिया कि आज बच पाना इनका मुश्किल हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर हर तरीके से ईडी के समन के बाद कई ऐसे सवाल केजरीवाल पर उठते दिखाई दे रहे हैं। इनकी उपस्थिति ना होना, अब ये एकमात्र ऐसे नेता है जो बचे हुए हैं। शराब घोटाले में एक एक के बाद आपने देखा बड़े-बड़े नेताओं की गिरफ्तारी हो गई, Manish Sisodia, sanjay singh और पूर्व में सत्येंद्र जैन जो कि मनी लॉन्ड्रिंग में गए हैं, ये बाहर देखिए नहीं आने वाले हैं। और केजरीवाल जी को ये डर सता रहा है कि अब ईडी मुझ पर कार्रवाई कर सकती है, क्योंकि ईडी ने कई बार कह दिया कि पूरे aam aadmi party की मिलीभगत दिखती है, तो हम aam aadmi party को आरोपी बनाने पर तुल गए हैं। और देखिए यहाँ पर ये शराब घोटाले में किंगपिन arvind kejriwal को बताया जा रहा है। ये कई बार हमने ये चर्चाएं भी देखी और किस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि मनी ट्रेल हुआ है, जमानत नहीं दे सकते हैं। और इसके साथ ही आपको बता दूं जिस तरीके से arvind kejriwal आपके नजाकत को देखते हुए ये जो अब भाग गए हैं, इस पर अब कहीं ना कहीं इन पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। देखने वाली बात इसमें यह हो जाएगी कि गिरफ्तारी की तलवार क्या लटकेगी या समन में ये अब जाते दिखाई देंगे, तीसरा समन जब जारी होगा। तो फिलहाल saurabh bhardwaj के आपको मैंने बयान बताया और arvind kejriwal के पुराने पोस्ट को जिन्होंने कहा था और आप खुद ये भाग रहे हैं। आपकी जो भी राय हो जरूर रखें। शुक्रिया।